नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं आपके अपने शिक्षक भर्ती के चैनल jaiswal coaching center पर। दोस्तों मैं आपके साथ विजय जायसवाल। दोस्तों बात करेंगे maths pedagogy यानी गणित शिक्षण शास्त्र के महत्वपूर्ण पंद्रह प्रश्न की बात करेंगे। सभी प्रश्न आपके सिलेबस के अनुसार रहेंगे, एग्जाम पैटर्न पर रहेंगे, जैसे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों यह छठवीं क्लास है, सिक्स नंबर क्लास है। इसकी पिछली क्लासेज अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो देखने के बाद यहाँ पे आपको लिंक आएगा, आप लोग देख सकते हैं। सिलेक्शन पाना है तो एक बार वीडियो को जरूर देखें, सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। चलिए तो शुरू करते हैं दोस्तों। कल हमने यहाँ पे देखा, कल हमने लास्ट क्वेश्चन किया था कल की maths pedagogy की क्लास में कि निम्न में से क्या मूल्यांकन का सोपान है। मूल्यांकन के सोपान के बारे में प्रश्न आए थे, इससे प्रश्न इससे रिलेटेड जरूर प्रश्न आते हैं। तो अधिगम अनुभव की योजना बनाना ये आपके मूल्यांकन का सोपान है। शिक्षण उद्देश्यों का निर्धारण करना ये भी मूल्यांकन का सोपान है। शिक्षण उद्देश्यों को परिभाषित करना ये भी मूल्यांकन के सोपान है, यानी उपर्युक्त सभी हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन सही था। चलिए इन अगला प्रश्न देख लेते हैं। पंद्रह बटे तीन रहेंगे आपकी छठवीं क्लास में। तो सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का welcome है, अभिनंदन है आपके अपने परिवार पर। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न आ चुका है, एक अच्छी परीक्षा का लक्षण नहीं है। अगर एक अच्छी परीक्षा होगी तो क्या उसका लक्षण कौन सा नहीं होगा? आसान स्तर, विश्वसनीयता, वैधता, व्यापकता। दोस्तों कोई भी अच्छी परीक्षा होगी उसकी विश्वसनीयता का लक्षण होता है, व्यापकता का होता है, वैधता का होता है, लेकिन अच्छी परीक्षा का कोई भी आसान स्तर का लक्षण नहीं होता। तो पूछा गया है लक्षण नहीं है तो आसान स्तर आपका लक्षण नहीं है। आइए देखेंगे अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। निम्न में से क्या मूल्यांकन की एक प्रविधि है? मूल्यांकन की प्रविधि बताना है दोस्तों। सभी प्रश्न आपके सिलेबस एग्जाम पैटर्न पर है, जो सिलेबस में pedagogy है वही हम करा रहे हैं, कोई अलग से नहीं करा रहे हैं, ठीक है। पहले आप सिलेबस चेक कीजिए, उसमें क्या पैटर्न दिया है, क्या सिलेबस दिया है, किस टॉपिक पर दिया है, उसी टॉपिक पे यहाँ पे प्रश्न आपके होंगे। तो मूल्यांकन की एक प्रविधि है, लिखित परीक्षा होगी, मौखिक परीक्षा है, प्रयोगात्मक परीक्षा है, या ये सभी हो जाएगा। दोस्तों मूल्यांकन की एक प्रविधि पूछा गया है तो प्रविधि लिखित परीक्षा भी होती है, मौखिक परीक्षा भी होती है, प्रयोगात्मक परीक्षा भी होती है। तो मूल्यांकन की प्रविधि जो है ये तीनों होंगी, लिखित, मौखिक, प्रयोगात्मक परीक्षाएं। तो आपका उपरोक्त सभी यानी फोर्थ ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, गणित शिक्षण में मूल्यांकन की प्रक्रिया है। जी हाँ, गणित शिक्षण maths pedagogy में मूल्यांकन की प्रक्रिया है। प्रश्नावली होती है, साक्षात्कार रूप में मूल्यांकन की प्रक्रिया है, या पड़ताल सूची के द्वारा, या उपरोक्त सभी के द्वारा। तो दोस्तों गणित शिक्षण में maths pedagogy में मूल्यांकन की जो प्रक्रिया होती है आपके प्रश्नावली में भी होती है, साक्षात्कार रूप में भी होती है, पड़ताल सूची के रूप में भी होती है, यानी कि उपरोक्त सभी आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा।
आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे सही ढंग से किसी वस्तु का मापन किया जा सकता है। सही ढंग से आप लोग समझ सकते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। तो यह कथन किसका है, सभी लोग कमेंट करेंगे। <clears throat> दोस्तों कोई भी कथन हो, कुछ ना कुछ लॉजिकल हम वर्ड जरूर ढूंढते हैं, ठीक है। कुछ लॉजिकल वर्ड हम आपको बताने हैं, बताते हैं ताकि आपको कथन स्टेटमेंट पता चले कि किस आपके वैज्ञानिक का है, किस प्रोफेसर का है, किस प्रोफेसर का है, सब कुछ आपको यहाँ पे मालूम चलता है, ठीक है। तो मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे सही ढंग से किसी वस्तु का मापन किया जा सकता है। किसका कथन है, किसके, ठीक है, किस तरह से मापन किया जाता है, तो आपने देखा सही ढंग से। और सही ढंग का क्या होता है, किससे संबंधित है, तो गुड से है, सही है। कहते हैं ना किसी भी चीज़ अगर ढंग से करते हैं, तरीके से करते हैं, तो आदमी बोलता है गुड्स, बहुत अच्छा। तो ढंग का मतलब क्या होता है, गुड्स होगा, ठीक है। ये आपकी एक लॉजिकल वर्ड है मैच करने के लिए। अगर आपने भूल गया, अगर आपने ऐसा याद कर लिया, समझ लिया कि मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे सही ढंग से किसी वस्तु का मापन किया जा सकता है, तो इसके आपके कथन किसका है, गुड्स का कथन है। सही ढंग मतलब गुड यानी अच्छा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। <clears throat> आइए देखेंगे अगला प्रश्न, लाजवाब प्रश्न है। वीडियो को लाइक शेयर करते जाएंगे। आपका अपना परिवार है दोस्तों, जी हाँ आपका अपना परिवार है। प्रश्न देख लेते हैं, गणित शिक्षण में मूल्यांकन का क्या एक उद्देश्य नहीं है। दोस्तों आपको पता है गणित शिक्षण में मूल्यांकन के उद्देश्य होते हैं, ठीक है। इनमें से उद्देश्य नहीं है, निगेटिव आपको वर्ड खोजना है, तलाशना है और सिलेक्शन पाना है। तो पाठ्यक्रम में आवश्यकता अनुसार बदलाव करना सही बात है। गणित शिक्षण में अगर पाठ्यक्रम में आवश्यकता है तो बदलाव करना चाहिए। बालकों के व्यवहार में परिवर्तन ना करना, इसको हम नहीं कह सकते। नवीनतम शिक्षण विधियों की खोज करना बिल्कुल सही बात है। नवीन शिक्षण विधियों का खोज करना बहुत ही मूल्यांकन के एक उद्देश्य होना चाहिए और होता भी है। बालकों की अधिगम संबंधी एक कठिनाइयों का पता लगाना ये भी सही है, लेकिन बालकों के व्यवहार में परिवर्तन ना करना यह गणित शिक्षण के मूल्यांकन का उद्देश्य नहीं है कि बालकों के व्यवहार में परिवर्तन नहीं आएगा तो बालक मूर्ख है तो मूर्ख ही रहेगा, बालक समान है तो समान ही रहेगा। परिवर्तन लाएंगे तभी वो सफल बालक बनेगा, ठीक है, सफलता के शिखर पर पहुंचेगा। तो बालकों के व्यवहार में परिवर्तन करना चाहिए, तो ना करना निगेटिव वर्ड है, निगेटिव ऑप्शन था, सेकंड ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। लाजवाब प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है दोस्तों। गणित शिक्षण में मूल्यांकन जो है निम्न में से किस उद्देश्य की पूर्ति करता है। जो आपके गणित शिक्षण है, maths pedagogy है, उसमें जो शिक्षण में मूल्यांकन होता है तो मूल्यांकन जो है किस उद्देश्य की पूर्ति करता है। शिक्षण व्यूह रचना का विकास करना, बालकों के सीखने का उत्तम तरीका बताना या उपचारात्मक शिक्षण पर बल देना या उपरोक्त सभी दोस्तों। तो सही लाजवाब आंसर जान लेते हैं। गणित शिक्षण में मूल्यांकन जो होता है किस प्रकार के उद्देश्य की प्राप्त करता है दोस्तों? शिक्षण व्यूह रचना के विकास करने के उद्देश्य प्राप्त करता है, बालकों को सीखने का उत्तम तरीका बताने का उद्देश्य प्राप्त करता है, उपचारात्मक शिक्षण पर बल देने पर उद्देश्य प्राप्त करता है, अर्थात उपर्युक्त सभी हो जाएगा। इन तीनों ऑप्शनों पर गणित शिक्षण मूल्यांकन में से उद्देश्य पूर्ति करता है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। बच्चों के वर्गीकरण और कक्षा उन्नति के लिए निम्न में से कौन सा मूल्यांकन अति आवश्यक है? अगर दोस्तों बच्चों, बालकों, विद्यार्थियों में उनके वर्गीकरण और कक्षा उन्नति के लिए कौन सा मूल्यांकन अति आवश्यक होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सिलेक्शन के लिए, maths pedagogy का लाजवाब प्रश्न है दोस्तों। व्यापक मूल्यांकन की अति आवश्यक होगी, सतत मूल्यांकन, मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन या आपके व्यक्तिगत मूल्यांकन, व्यक्तित्व मूल्यांकन दिया, ठीक है। तो कौन सा मूल्यांकन होगा? तो बच्चों में वर्गीकरण कक्षा उन्नत के लिए चाहना है, ठीक है। तो वर्गीकरण कक्षा उन्नत के लिए जो अति आवश्यक होगा वह होगा व्यापक मूल्यांकन। जी हाँ, बच्चों में वर्गीकरण कक्षा उन्नत के लिए व्यापक मूल्यांकन का अति आवश्यक होता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। वीडियो भी लाइक नहीं आई है, वीडियो में लाइक करते जाएं दोस्तों, आपका अपना परिवार है, लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए और मोरल मोटिवेशन बनाए रखिए। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। <clears throat> गणित में मूल्यांकन की क्या एक तकनीक है? दोस्तों आपको पता है गणित के मूल्यांकन में एक तकनीक होती है, तो वह तकनीक आपकी कैसी है? प्रेक्षण तकनीक होगी, अनुसूची तकनीक होगी, साक्षात्कार तकनीक होगी या उपरोक्त सभी, ये सभी तकनीक होगी। तो गणित में मूल्यांकन की अगर तकनीक की बात की जाए दोस्तों तो प्रेक्षण तकनीक भी आपकी गणित मूल्यांकन की तकनीक है, अनुसूची भी है और आपके साक्षात्कार तकनीक भी है। यानी ये तीनों तकनीकी जो है गणित मूल्यांकन की एक तकनीक है, तीनों तकनीकियां हो जाएंगी। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। विचार विमर्श का महत्व क्या होता है? गणित शिक्षण में दोस्तों विचार विमर्श का महत्व होता है, लिखित परीक्षा में होता है, मौखिक परीक्षा में होता है, प्रयोगात्मक परीक्षा में होता है या उपरोक्त सभी हो जाएगा। तो गणित शिक्षण maths pedagogy में जब भी हम विचार विमर्श के महत्व की बात करते हैं तो विचार विमर्श महत्व जो होता है आपके मौखिक परीक्षा में ज़्यादा होता है। तो आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। विचार विमर्श यानी कि विचार विमर्श तो कैसे किया जा सकता है? मौखिक तौर पर ही किया जा सकता है, ठीक है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। छात्रों की शैक्षिक उपलब्धियों का पता लगाने का सर्वोत्तम उपाय क्या है दोस्तों? छात्रों में अगर शैक्षिक उपलब्धि का हमें पता लगाना हो तो सर्वोत्तम उपाय क्या होगा? आपके बालक है, बालिका हैं, अगर आप भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, आपकी नियुक्ति होती है एक सरकारी विद्यालय में शिक्षक के रूप में, तो आपको बच्चों पर छात्रों पर जब आपको शैक्षिक उपलब्धियों का पता लगाना होगा तो उसके लिए सर्वोत्तम उपाय क्या चूज करेंगे, क्या प्रयोग करेंगे? क्या वह मापन होगा, मूल्यांकन होगा, लिखित परीक्षा होगी या इनमें से कोई नहीं? तो आप अध्यापक अध्यापिका होने के नाते, शिक्षक शिक्षिका होने के नाते छात्रों की शैक्षिक उपलब्धियों का पता लगाने का सर्वोत्तम उपाय वह आपका मूल्यांकन ही होगा। सेकंड ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, लाजवाब प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है। वीडियो को लाइक आना चाहिए दोस्तों, जी हाँ, लाइक शेयर करते रहें, आपका अपना परिवार है, सपोर्ट करते रहें। शिक्षक को विषयों का ज्ञान हो जा, होना चाहिए। आप लोग भावी अध्यापक शिक्षक हैं, बताइए सभी लोग, हर गृहिणी बताएंगे भैया, बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोग, ठीक है। घर के काम के साथ साथ आप स्टडी करते हैं और शिक्षक बनने के लिए अपने आप को पूरा सर्वोपरि झोंक देते हैं, अपनी पूरी मेहनत लगा रहे हैं, तो हर भाई बहन का सिलेक्शन होगा, हर शिक्षक बंधु का सिलेक्शन होगा। केवल दृढ़ संकल्प बनाए रखें, वो दिन दूर नहीं है दोस्तों। तो इस प्रश्न का उत्तर बताइए कि शिक्षक को विषयों का ज्ञान होना चाहिए, गणित विषय का ज्ञान होना चाहिए। भैया शिक्षक को किस विषय का ज्ञान होना चाहिए? अगर आप गणित के शिक्षक हैं तो गणित विषय का ज्ञान होना ही चाहिए। और गणित विज्ञान दोनों का गठबंधन हुआ है, ये गठबंधन की सरकार है। आपका गणित कैसा है भैया? गणित और विज्ञान ये दोनों विषय गठबंधन की सरकार है। जी हाँ, दोनों आपके होंगे। लेकिन ये पूछा गया है कि गणित एवं विज्ञान विषय का तो दोनों का होगा, क्योंकि इन दोनों का गठबंधन हुआ है। गणित और विज्ञान का दोनों ही साइंस से रिलेटेड हैं, दोनों ही गणित से रिलेटेड हैं, दोनों टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हैं, तो आपका गणित विज्ञान हो जाएगा। लेकिन चौथा ऑप्शन एक और दिया है दोस्तों कि स्वयं के विषय के अतिरिक्त अन्य विषयों की सामान्य जानकारी। तो अगर आप शिक्षक हैं, आपका जो विषय होगा, आपका जो स्वयं विषय होगा, तो स्वयं विषय के अतिरिक्त जो है अन्य विषय की सामान्य जानकारी रखना, यह शिक्षक के विषय का ज्ञान होना चाहिए। तो शिक्षक को विषयों का, ठीक है, विषय का ज्ञान नहीं दिया है यहाँ, आपको प्रश्न में देखेंगे विषयों का, यानी बहुत सारे विषय, तो आप अपने विषय में तो ज्ञान तो होंगे ही, सर्वज्ञ होंगे ही, तो साथ ही साथ आपको अतिरिक्त जो अन्य विषय होते हैं उनकी सामान्य जानकारी होनी चाहिए। तो आपका फोर्थ ऑप्शन सही होगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया है। लाजवाब प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न लाजवाब आ चुका है। सिलेक्शन वाला प्रश्न है कि मूल्यांकन में व्यापकता का अर्थ क्या होता है। जो मूल्यांकन होती है उसमें व्यापकता का अर्थ क्या होता है? प्रश्नों का सरल होना, वस्तुनिष्ठता का होना, निर्धारित उद्देश्य की जांच करना, यह समूची पाठ सामग्री से होता है। दोस्तों मूल्यांकन में व्यापकता का अर्थ क्या होता है? समूची पाठ सामग्री से होता है। व्यापक यानी बड़ा, यानी कि समूची पाठ सामग्री हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न लगातार आएंगे क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है। जी हाँ दोस्तों, यह हमारा थीम है, हमारा टारगेट है, क्योंकि जो राष्ट्र निर्माण में सबसे बड़ा योगदान होता है वो आप लोगों का होने वाला है, शिक्षकों का होने वाला है। जो कहते हैं घर की नींव मजबूत है तो कितने भी कमरे, कितने बड़ा मकान, कितना भी घर बनाया जा सकता है। तो आप लोग इस देश की नींव हैं। आप सभी को मेरा नमन है दोस्तों। प्रश्न देखिए अगला, अधिगम अनुभव की योजना बनाने से पूर्व आवश्यक है कि, जी हाँ दोस्तों, जो अधिगम अनुभव की योजना बनाते हैं, ठीक है, आप लोग समझ रहे हैं, अधिगम अनुभव की योजना बनाने से पूर्व यानी कि जो योजना बनाते हैं उससे पहले आवश्यक है कि आपका जो अनुभव हो वो पर्याप्त होना चाहिए, आपका अनुभव परिपक्वता के अनुकूल होना चाहिए, आपका अनुभव संतोषप्रद होना चाहिए, या उपरोक्त सभी होगा। तो दोस्तों कोई भी अधिगम शिक्षक शिक्षिका होने के नाते, अध्यापक अध्यापिका के होने नाते आप कोई भी अधिगम के अनुभव की योजना बनाने से पहले आपको आवश्यक है कि आपका अनुभव पर्याप्त हो, आपका परिपक्वता के अनुकूल हो अनुभव, आपका अनुभव संतोषप्रद हो, यानी कि ये सभी हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए देखेंगे अगला प्रश्न क्या दिया गया है, लाजवाब प्रश्न है। गणित शिक्षण में मूल्यांकन किया जाना चाहिए। जो गणित शिक्षण है maths pedagogy में मूल्यांकन किया जाना चाहिए। सीखने के अनुभव प्रदान करते समय मूल्यांकन करना चाहिए, उद्देश्यों का स्पष्टीकरण करते समय मूल्यांकन करना चाहिए, उद्देश्यों का स्पष्टीकरण तथा अनुभव प्रदान करने के बाद मूल्यांकन करना चाहिए, या इन सभी स्तरों पर मूल्यांकन करना चाहिए। तो दोस्तों जब भी maths pedagogy की बात आए, गणित शिक्षण की बात की जाए, तो सीखने के अनुभव प्रदान करते समय भी मूल्यांकन होगा, उद्देश्यों का स्पष्टीकरण करते समय भी मूल्यांकन होगा <clears throat> और आपके उद्देश्यों का स्पष्टीकरण तथा अनुभव प्रदान करने के बाद में भी मूल्यांकन किया जाना चाहिए। तो आप लोगों को उपरोक्त सभी ऑप्शन हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। मूल्यांकन परिणामों के आधार पर छात्र के संबंध में पूर्ण सार्थ, ठीक है, सार्थकता के साथ जो है भविष्यवाणी की जा सकती है। किसका कथन है? लॉजिकल वर्ड बताएंगे, सहमत हो तो बताइएगा। जी हाँ दोस्तों, मूल्यांकन जो है परिणामों के आधार पर छात्र के संबंध में पूर्ण सार्थकता से साथ जो है भविष्यवाणी की जा सकती है। ठीक है, पूर्णतः सहमत हैं आप लोग, आंशिक रूप से सहमत हैं या सहमत नहीं है या कुछ कहा नहीं जा सकता। तो मैं एक लॉजिकल वर्ड बताऊंगी इस तरह के प्रश्नों को समझने के लिए दोस्तों। देखिए, मूल्यांकन परिणामों के आधार पर जो मूल्यांकन होता है, परिणाम यानी कि जो रिजल्ट निकलता है, तो रिजल्ट के आधार पर छात्र के संबंध में पूर्ण सार्थकता से साथ भविष्यवाणी की जा सकती है। बिल्कुल सही बात है। छात्र के संबंध में जो परिणाम आएंगे उनके अगर पूर्ण पूरी तरह से उनके साथ होकर भविष्यवाणी की जा सकती है। हम पूरी तरह से सहमत हैं। क्या आप लोग सहमत हैं? तो एक बार लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। दोस्तों ये रहे क्लास के बेहतरीन लाजवाब आपके पंद्रह प्रश्न। ये पंद्रह प्रश्न आप लोगों को कैसे लगे? क्या ये सिलेक्शन वाले प्रश्न हैं? क्या ये सभी प्रश्न आपके सिलेबस पर हैं? जी हाँ दोस्तों, सभी सिलेबस पर प्रश्न हैं आपके। जितने मेरे भाई बहन हैं, शिक्षक बंधु है, गृहिणी है, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाएं, सभी को एक बार नमन है दोस्तों। जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है, इस परिवार का हिस्सा बन लिया, सदस्यता हासिल कर ली है, सबको दिल से अभिनंदन है, स्वागत है, धन्यवाद है सभी का दोस्तों।
ऐसे ही लाइक शेयर कमेंट करते रहें, प्यार बनाए रखें, क्योंकि परिवार प्यार से ही चलता है। अगर कोई परिवार में प्यार है तो आप लोग समझ सकते हैं परिवार हमेशा खुशहाल होता है। तो बस इस परिवार को प्रेम और स्नेह बनाए रखें। ये शिक्षा जगत का परिवार है, आप लोगों का परिवार है। जाते जाते प्लेलिस्ट चेक कीजिए, सभी क्लासेज आपके एग्जाम पैटर्न पर मिलेंगे, एकदम सेलेक्टेड क्वेश्चन मिलेंगे, जहां पर आप बिल्कुल सिलेक्शन, जैसे एरोप्लेन जब ठीक है लैंड करता है, वैसे ही सिलेक्शन के बाद आप अपने आप में खुशी महसूस करेंगे। जी हाँ दोस्तों, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हमेशा खुश रहें। आप परि-, आप खुश रहें, आपका परिवार खुश रहे, लाजवाब रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पे। धन्यवाद सभी का।